सारे दोस्ता में तरहनों प्यार परी सत्रीकाल स्वागत जिंदगी चैनल ते तो अड़ा सारे दा स्वागत है जी दोस्तों जदों किसे ते गैर जमानती तरह मत आयत पर्चा दर्ज हो जान दे तो पर्ट सवाणनों दे दिमाग चाओं मंदिया गिर।फतारी ते जेड कि उन्हों छेथी गिर।dar करके जेल पर जिए ते जेड ते पर्चा होंदगी उदे दिमाग को ी मंदिया जमानत जल दी हुन्दिए क dont रॉष गे जमानत मिल जावी कई वार बंदे नू जिड़ते पर्चा हुंदा है उनू पुल्स गिर्फतार करके मैजिस्ट्रेट मतलब छोटा जाज़ा उदे हुकमा मतावका जेल पेज़ दिन दी है एक बखरी गल है कि कई वार बंदे ने जुर्म किता हुंदा है कई वार निर्दोस भी फाजान देने जिना दे किसे सकेस बंदी नू जेल हो जान दी है ओ बकील नू फोन करके बार बार ए पूछ दे रहें देने के साड़ा फलाना बंदा जेल विच्चा जी उनू पुल्स न गरिफ्तार करके जेल पेश दितै उस द यसी जल्दी छेती ठीने करवा जी छेती बार के में कड़ए यह कई वार जीड़ा बंदा जेल भी दिच्मंदा है वो भी वार वार अपने परवार वाले नूं कारवाले नूं फोन करके केंदा रहेंदा है के मेरी जल्दी जमानत करवाओ जी मेनूं जल्दी वार करवाओ इस करके उस दे परवार नूं भी जल्दी हुंदी है के जल्दी तो जल्दी जमानत हो जावे बेल हो जावे कर विच अपने काम कार्चाड के बहुत पाज दोड कर देने पैसे दी बरवाद्धी हुंदी है काड़ी हुंदी है विच्छेती जमान तो हो जे इत्थों तक के कई बार उन्ना दा कोई होर 34 बंदा भी पैसे दे मसले चा मिस जूज कर जांदा है दुरवर्तों कर जांदा है कटे इस तुरह होड भी बहुत सारियां समस्यय आमा खडीयां हो जांदियाने ते इस तरा संनु और बिचे नुभी ज्यादा जल्दवाजी नहीं करनी चेह दि जोश्ञ दे नाळा होस भी रखना चाहिए समेच दारी नाळा ते त्यारी नाडे चलना चाहिए ते कनून दी जानकारी भी जिननी जित्थों तक हो सके जानकारी हसल करनी चाहिए ते आज जापां एसे विसे ते गल करांगे अपना समझन दी कोशिश करांगे के जमांत नाला जिड़ा कनून है जमांत नाल सबंदत कनून की है फट अज अपां समझांगे के जमांत की होंद ने जमांत के अदालत है कोट है वो की डेख दी रिखष दी है केडियां गला नोट कर दी है जमानत रद क्यों हो जान दिया की कारण ने ना फिर की करना पेंदा है यह भी अपना समझांगे जमान तो मंजूर होन तो बाद की प्रसेस है अते कुछ नुक्ते ने सुझा आने नमे बकीला लई नमे बकील सहवान प्रावां लई इसे तरह होर भी बहुत सवालां दे जवाब तो हनू इस वीडियो बिच मिलनेगे मैं दोस्तों जेकर बीडियो लम्मी हो गई ताह इसनू अपा कुछ पागां विच बंड के अपलोड करांगे ते चलो फिर करदें शुरू जी जमानत वारे जमानत की हुंदी है यह जानन तो पहला अपा ए समझ लेए के जमानत दे अधा आरते जड़े जुर्म ने दोस ने ओ दोतरा दे हुंदे ने इक जमानत जोग जुर्म हुंदे ने दुझे गैर जमानत जोग जुर्म हुंदे ने जमान्त जोग जुर्म केड़े ने गैर जमान्त जोग जुर्म केड़े ने एहे CRPC दे सड्यूल एक विच खाना नंबर पांज विच दित्ते गए ने आते ईहे आई पीस दे जड़े बेरेक्ट ने डुक्स ने उना दे वीचे भी दिते हुए دे केड़े जमानत जोग ने, केड़े ले ङैर जमानत जोग ने ते जड़े अनडी पीएस वाड़े केस ने, नसे अड़े केस है उ सारे गैर जमानती जुर्म हुँने देंडे ज्मांत जोग जूर्म हों देने उन्हां विचेज जमांत ब्याक्तिदा ए हक है मतलब जमांत रिंदड प्रसेंट हो जांद है य मिन आपार ज उसको दिए य जमान्त जोग जुर्मां विचे पोल्सनों दोसी नों रहा करन्दा जड़ा अधकार है ते ओ पोल्सनों है पोल्सी रहा कर दें दिया जमान्त जोग जुर्मां चे जड़े गैर जमान्ती जुर्म ने उना विचे जमान्त देनी कोट दी मर्जी हुंदी है अदाल्त दी मर्ज और जड़ी फरलो सर्श्यड़े नू मिली है रामरहीम नू वो जमानत नहीं हैगी कुछ लो का उनू भी जमानत समझ देने वो फरलो है ते पैरोल अते फरलो दा कनून की है ए अपां किसे होर वीडियो चे डिसकस करांगे समझांगे अज जमानत दी गल कर देयां जदों भी क सब्सक्राइब जमानत बेल के छेती जमानत करवाई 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 के जमानत देरा अधकार है जड़ी गिर्फदारी दे चौवी कंट्राइब अंदर अंदर पोल्स अजड़ी वो दोसी नूँ इलाक्का मेजिस्ट्रेट अगे पेश कर दिया जजग्य पेश कर दिया कोट दे विच इक गल जुरूरत आंच रखो के पोल्स कोट दे होकमातों बिना किसे भी ब्यक्ति नूँ चौवी कंटे तो ज्यादा थाने विच न पाई जा सकतिया सेम डे पाई जा सकतिया ओसे दिन तेकनून मताब का कारवाई होईगी डटेल विच अपके से होड़ दिन गल करांगे हैवियस कॉर्पस रिट थे बैसे रमांड वगारा दी भी गल करनी सी पर टैम कट पोल्स कोट अगे रमांड दी बेंती कर सकतिया पर चैनल मेजिस्ट्रेट ने पोल्स कि बेंती रद्यकार दिती होई ताह दोसी नूं जेल पेज दिता जान दे ते कुछ जुर्मां विच्छा जमांत देण अधिकार होहां मेजिस्ट्रेट नूं आए ते बक्ति बचते जुर्मां विच्छ यह अधिकार सेशन जाज जुको उस्तों बाद जे हाई कोट भी जमांत रद्द कर देवे ते फिर सुप्रीम कोट विच भी जमांत दैर किती जा सकती है जमांत ना सिद्धा जया मतलब ए समझ लो कि जदो मतलब कोई बंदा किसे जुर्म दे दोस्च गिर्फ तार जड़ा बंदा है जड़ा जेड़ दे विच्छा है कोट भलों उन्हों कुछ शर्टां दे चड़्ड़ा जानदा टेंपरेरी तौर्टे चड़्ड़ा जानदा पक्का नहीं कई बार गिर्फ तार करन तो पहला भी जमांत मिल सकती है बंदे कई फ्रार हो जानदेने मौकेतों ते जिसनों अप मेजिस्ट्रेट नहीं बाकी बच दे जुर्मा ने जड़े उन्हा दे दोसां विच्छ गिर्फदार ब्यक्ति दी जड़ी जमांता के मिला सेशन जाज लें सकता है जीना जुर्मा विच्छ फांसी दी सजा जा उमर काया दे जड़ी उन्हान नू छड़के बाकी दे जुर्मा दे दोस ने उन्हा विच्छ गिर्फदार दोसी नू जड़ा मेजिस्ट्रेट जमांता ते रहा कर सकता है पर कुछ बिसेश कारणा करके कुछ स्पैशल कारण हो सकते ने जिमें के दोसी जे उदी उमर 16 साल तो कट है ते जां कोई आवरत है तां भी जमांता बरे सोचा जा सकता जा कोई बंबार है मेजिस्ट्रेट जड़ा फांसी जा उमर कैद वाले जुर्मा विच्छ भी जमांता लह सकता है इना केसा मिच्छ अगर शैशन जजज नू हरतरा दे जुर्म मेंचे जमांता ते रहा करंदादकार है जिमें डेथ फांसी दी साजाओ दे विचे हाई कोट तों कनफर्म करोनी पेंदी है एक बखरा चलो फेर किसे दिन समझागे शैशन जज फांसी जा उमर कैद वाले जड़े जुर्म ने उनना विचे गिर्फदार दोसियां दे नाल नाला उनना दोसियानू भी जमांता ते रहा कर सकता है जिना दी जमांत मैज आजी रद कर दिन दा खार्ज कर दिन दा ता फिर जहे होकम दे वरुद दोसी पहला हाई कोट विच जा सकता है ते जह हाई कोट भी रद कर दे वे फिर सप्रीम कोट विच भी जमांता लगा सकता है अपनी गर्द कर दे एंटी स्पेटरी बेल दी जमांता दी जदों किसे व्यक्ति नो किसे गैर जमानत जोग जुरम बिच गिर्फतारी दा डर होवे, अरेश्ट दा डर होवे, ओ अपनी गिर्फतारी रकबॉंडी अदालत विच अरजी दार कर सकता है, सैशन जाज ज़कोडे, जे व्यक्ति दी दलील विच दम होवे, ता जडी अदालत है, ओ पु यह एंटी स्पेट्री जमानत दे विच होंदा, एंटी स्पेट्री जमानत के हाजानदा, जडी बार दी बार जमानत हो जानदी है, एंटी स्पेट्री जमानत दी रहत केवल ना जमानत जोग जुरमा विच प्राप्त हो सकती है, मैजिस्ट्रेट नो एंटी स्पेट्री ज मांत ती सुनवाई करन दा अदकार नहीं हैगा यह अदकार केवल सैशन जजन हुआ है लोड पैन दे अर्जी सथी हाई कोट विच भी देर किती जा सक दी यह जाद रहे के एह जुरूरी नहीं के एंटी स्पेटरी जमानत दी अर्जी केवल उसे सैशन जज जा हाई कोट जुर्म हो यह कदम मकद्मा दर्ज होएंगा देशा कि यह अर्जी देश खोड़े किसे हाई कोट विच देर किती जा सकती है एक बक्री का लेक्ट हाई कोट ने उस सुनवाई नहीं कर दे पर बसेश जड़े हलात ने कई वर होन जे ता सुनवाई करनी भी पवे ता कुछ समय लई रहाता मतलब एंटेरम जमानत दित्ती जा सकती है सबंदत अदाल्त विच अरजी दैर करन तक घी दित्ती जा सकती है सबंदत अदाल्त को ले पहुंचण तक दा जड़ा समा दित्ता जा सकता है एंटेरम बेल देगे एंटी स्पेटरी जमानत दी अर्जी जड़ी हैगी या ओहू किसे भी अजनभी जा बिचोले जा दोसी दे किसे रिष्टेदार वल्लों दैर नहीं किती जा सकती कई वार आउडर पास करन तो बाद अदाल्त सरकारी बकील अते पुर्श कप्तान नू कटो काट साथ देना दा नोटस दे दन दी है ता जो जड़ी अंटी स्पेटरी जमानत दी अर्जी ते अंतम फैसला देन तो पहला उसनू सुने जा सके गैर जमानती परादा मिच जमानत लेना दो सीदा हक नहीं हुंदा एहे जज़ी इच्छा उपर निरपर करदा है ज़ी मर्जी है उन्हें जमानत देनी है के नहीं गैर जमानती जुर्म होगे जे ते जड़ी एहे उदी मर्जी है एहे केस दे तथांते निरपर कर दी है ते ओ एवी देख़दा के अपराद किन्ना को सुंगीन है उन्हें जुर्म की किता है उदा रोल की है उन्हें किता की है जेकर अदाल्त फाइनल आउडर विच एंटी स्पेक्ट्री जमानत देन तो ना कर दिद दिया है ताप उस निश्चत गैर जमानती जुर्म बास्ते दोसी नू बिना बरंट तो गिर्फदार कर सकती है जिमे के हाई कोट ने इंटार्म जमानत देन तो बाद फाइनल आउडर विच बेकरम जीत सिंग में जीठे दी अइंटी स्पेक्ट्री जमानत रद कर दिती सी ते पहला हाई कोट ने जवांत देती सी कि ते इंटेरम बेल देती सी इंटेरम जवांत पर फैनल ओडर विड़े उन्हें रद्ध कर देती फिरो स्प्रीम कोट गया ते एक 2018 दे विच अमेंडमेंट होई सी तारा 434 एड किती गई सी जिस दे उनसार आई पीसी दी तारा 373, 376 AB, 376 DA, 376 DB जो के बलातकार नारस वंदत केस ने उन्हा विच अदाल्त कदे वी अंटी स्पेट्री जमानत नहीं करेगी क्योंके एहें बहुत ही संगीन जुर्म ने अते दोसी दुआरा पीडत अते गवाहान उपर वावत करन अते सबूत्ता नूं मिट्याउन दे जादा चान सोन देने को अंटी स्पेट्री जमानत नों कई वारी प्रीयर एस्ट जमानतवि कए का दितता है जांदा जड़ी बलंगेट धेल हुंदी है वाभी hoe दे मतलब पर्चा दार्ज होन तो पहला हीं लगाई जा सकती है ते एनु ब्लेंकेट बेल जवानत क्या जन्द है ते जड़ी ट्रांजिट बेल हुंदी है उनु अपा आवा जाई जवानत भी कह सकते हैं आवा जाई मतलब आउन जान दा समा ए ओ जवानत हुंदी है जिमें मन लोग के कोई व्यक्ति दिल्ली विच है ते पर्चा उसते चं त्रांजिट बेल लगा सकते हां अते अरजी विच ए मैंग करसा कते हैं कि उसनु अपने केस दी चंगी पैरवाई करन लेघ चंडीगावत तक जानदी मतलब रहत दित जावे समा सर्जिट पर्ण्दि जावें जमानत जावें के तव Giving के मतलब चंडी गड तक गिरुफता जमांते गाल किती सी ओंधिया के जीड़ी किसे भी जमांते फाइनल आउडर तों पहल्ण कुछ समयले दिती जानदीया जिमें के जढ़ा स्रोमनी काली दा लीडर बेकरमजीद सिंग मजीठिया उन्हों इन्टेर में जमांत दिती गई सी कई वार हैं एधन भी हों दा कै बंदा अपने यहां पी कौर्ट विछ सरेंडर कर देंदा सरेंडरकरण Chief वाद फिर रेगूलर जमान्त हो दा रेडूरर बेल लगाऊ दा ते एक जबानत सी आरपी सी जीता रहा जड़ी तिनसो उनन्न में हैं जिन्पा सस्पेंशन आफ संटेंस भी कहा जिन्देयां उदे तहत भी हुंदी है ते पर इस ता रहत है ते जबानत हुंदी है वो दो हुंदी है ज़ो सजा होन तो बाद अपील आज़े कोट विच पेंडिंग होए ते अपील आज़े चल रही होए ता उस द्रान जड़ी सिंस्पेंशन आफ सेंटेंस दी जमानत दी अरजी लगाई जा सकती है ता दोसी दा जमानत ते रहा होन दा पक्काद कार हो जान दै दोसी अडमिथे समेले हिरास्त विच नहीं रख्या जा सकता संगीन जुर्मा विच पोर्स लेज़ी तप तीस दा समय उहो नब्बे देन है अते बाकी दिना विच एहे 60 दिन है एना 60 दिना विच तप तीस पूरी करनी जुरूरी है जे पोर्स एह समा सिमा विच तप तीस पूरी नहीं कर दी चलान अदाल्त विच पेस नहीं कर दी ता दोसी नू जमानत ते रहा होन दा अधकार मिल जान दै एकसो स्तार्ट दो दी जडि तारा सी अरपीसी दी एसे नरस बंदत है ते जे अरजी नहीं लगए जान दी असता रहता है ता उस तो पहला पूर्स ने चलान पेस कर देता हुए ता दोसी दा जड़ा अधकार एहे जमानत लेन दा हक के जड़ा वो खत्म हो जान दै जडि तपतीस है ए तपतीस मुकमल करन दी जडि समासी मैं कनून बल्लूं जडि जुर्म दी जडि जुर्म ने उनना दी गंपी इरता दे दा आरते एहे ताय किती गई है इननों दो हिस्सें विच बंड़ा गयागा ओहो जुर्म जीना विच सजा फांसी है उमर कायद है जा दा साल है जा इस तो बाद है दा साल तो उनना विच नबे दिन रखे गए ने इन्वेस्टिगेशन दे बाकी जीना विच सजा एक साल है दो साल तक है तिन साल तक है पांच साल तक है उनना मकादमया विच साथ दे ते 90-90 दिना दी गिनती जा जड़ा तरीका ओ एही है ते जड़ा रमांड दा पहला देना है पहले रमांड वाले देन तो जड़ी शुरुआत हुन दी या गिनती दी चलान पेस करन वाला देना जड़ा गिनती विच सामल नहीं हुनदा मन लव कंदमय में देना दोसी एसद का अर्धी बर्तो करदे होए अदाल्त विच जमानत दैर करदे ते बंदमय में देना अदाल्त उस जमानत नू रद करदेंदी है ते बंदमय में जा तरन्दमय में देना पॉर्णस अदाल्त विच चलान पेस कर देंदी है जेकर इसे दरान दोसी पहले हुकमा दे वुरुद उच्च अदाल्त विच अपील दैर कर देंदा है ता उच्च अदाल्त नो उस दी अपील मंजूर करनी पहोगी पामे के पॉर्सबलों उस दी जमानत मनजूर होन तो पहला चलान पेस कर दिता गया है क्योंके दोसी नू जमानत ते रहा होन दाद का आरा उस दी अकनमे में देन जड़ी उने पेस किती है दर्खास त जमानत लगाई है उसे देनी प्रावत हो क्या सिगा जड़ी हैद का अरदी समापती होंदी है अपां उवी समझ लेन जगदों खत्म हो जान दाद है जड़ों दोसी जमानत दे होकम दे बावजूद भी जमानत नहीं पर सकिया मननलो जे कतल केस विच्छ दोसी जमानत ते रहा होन लई दर्खास त दिन दाद है अथे इन तिन्ना दिना विच्छ पर से चलान पेस कर दिन दी है तां दोसी जमानत ते रहा होन दा अधका आ रहा है वो खत्म हो जान दे है इथे एवी स्पश्ट कीता जान दाद है कि जे दोसी तिन दिना तो बाद जामन पेस कर दिन दा है आइ पॉर्स बाद विचे चलान पेस कर दिया तां दोसी दा जड़ा जमांते रहा होंदा हक का है वो बणया रहन-दा है जड़ो दोसी चलान पेस होंदा इसली अरजी नहीं लगोंगा दैर नीं कर दा ते पुर्स निश्चत समासीमा समापत होन तो बाद अते जही जड़ी जमानत दर्खासत आउन तो पहला चलान पेश कर देंदी है ताँ भी जड़ा दोसी दा जमानत ते रहा होन दा अधकार हो खत्म हो जान दे मन लो किसे कतल केस विच पुर्स नबे दिना विच चलान पेश करन विच फेल हो जान दी है समासीमा समापत होन देजड़े 10 दिना बाद भी दोसी जड़ा जमानत ते रहा होन दी अरजी नहीं देंदा जमानत नहीं लगाऊंदा पुर्स जड़ी हो समे देन चलान पेश कर दिना ता दोसी जड़ा जमानत ते रहा होन दा अधकार हो जान दे ते चलान पेश होन दे लगाद अदालत बदोसी जड़ी जमानत रद नहीं कित्ती जा सकती एक वार दोसी दे जमानत उपर रहा होन तो बाद अते पोर्च दे चलान पेस करन तो बाद ए हुकम केवल इस अधारते रद नहीं किता जा सकता के चलान पेस करके पोर्च ने अपनी कमी नूँ दूर कर दिता है जड़िया कोट बलों जमानत देन वेले 93 रखे जान दियाने वह एहे ने के सबतो पहला था कोट एह देख दिया है के इस बंदे ते किन्ने परचे ने केस ने जहां सिर्फ एह ही इकको परचे है इकको केस है जे उस बंदे ते होर भी केस होन परचे होन ता कोट जड़ियोह एनी छेती जमानत नहीं देन दी ते जे कोई होर परचे नहीं हुंदा ता जमानत जल्दी हो जान दी है ते होर कारण जड़ी तपतीस है ओ मकमल होन विचे नमा लम्मा समा लग रहा होवे जादा टैम लगदा होवे ते जड़ी मकदमें दी सनवाई है ओ पूरी होन विचे बहुत जादा समा लगणा होवे ते होर एही अभी जड़ी दोसी आ ओ लम्मे समय तो जेल विच बंद होवे जड़ी दी उमर छोटी होवे जा वुजुर्ग होवे जा कोई सीरियस बमारी होवे उसनों जा कोई औरत हो सकती है जहां कई वर एह भी दिख्या जान दा कि इस बंदे दा समाज में चुरुतबा की या स्टेटस की है ते जिड़े जमानत रद होण दे कारण ने ओ एह हो सकते ने जिमे के जमानत ते रहा करन दा होकम सणों दे समय अदालत वल्लों कुझ शर्ता लगान जान दिया ने उस ब देड़े विच्चों बार आके दोसी होर जुर्मनी करूगा ते कुनून मताव करूगा ते मकदमें दी सुनाई दरान लगातार अदालत विच पेश होगा अपनी हाजरी लगाऊगा गैर हाजर नहीं रहूगा ते मकदमें दा जड़ा मदाईया ओनू ते गवाहानू गव पॉलिस ऑफिसर होते कोई गल्त दवा नी पाऊगा उन्हों कोई लालच नी दवगा ना तमका होगा ते लोड मताव को होर शर्ता भी लगान जा सकती है ने जिमें के उता पासपोर्ट है जड़ा ओधालत विच जमा करवान ले होकम हो सकते ने बदेश जान तो पहला आद नालतों मंजूरी लेडा भी यह भी शर्त लगाई जा सकती है फोर भी जे दोसी बाहरा के इना सर्ता दी लंगना करता है ता दोसी दी जमानत दा हुकम रद करके उन्हों मोड़ दवारा तो जेल पे जा जा सकता है रेस्ट परण्ट जारी हो सकते ने इक गल्ल समझ देनी जरूरी है कि जमानत रद करन दा भुक्म केवल ओवी अदालत सेना सकती है जिस वल नों जमानत मनजूर करन दा भुकम सनाया गया होगी मन लव जे हुकम हाई कोट वलनों सुनाया गया तां जमानत दा हुकम केवल हाई कोटी रद कर सकती है मैजिस्ट्रेट जा सैशन जज नहीं दोस्री वलनों पहला किते गए जुर्मा वर्गे होर जुर्म करना ये भी कारनेक जमें कञ्जानों चोरी करन दी आत हुन दी है चल रही तपतीस विच दखल अंदाजी करूआ तां भी गवाही विच छेड चाड करन दा जतन करूआ मदई जा गवाहानों ता मकियां दे हुआ जा कोई पगोडा होन दा जतन करूआ हो जहां फिर जेड़े ने जमानता दिती हुन दिया है ओधी पहुंच तो बार होन दी कोशिश करूगा तो किसे बार ले दे से विच पाज जान दी संभावना भी हो सकती है तो एहे जड़ी अगल्दा ने एना करके ही जड़ी जमानता वो रद हो सकती है जे एहे शर्ता नहीं मन्दा भ्यक्ती ता पोट उस दी जमानता नो रद कर सकती है उन दवारा तो जेड़ पे सकती है जहां फिर दवारा तो जमानता पर रदे होकम दे सकती है नमे से रे तो दोस्तो एस वीडियो चपाँ कुछ उग अगल्ना संजियां करांगे जीना नाड भ्यक्ती नो जल्दी जमानता मिल सकती है जदों किसे भ्यक्ती ते गैर जमानती तरह माता है ता परच्चा दर्ज हो जान्दा है फाइयार दर्ज हो जान्दी है ता ओ भ्यक्ती अते उस भ्यक्ती दा परवार अते उस दे सारे सके सबंदी ए चौंदे ने के जल्दी जवांत हो जावी सद्धा बंदा जल्दी बार आजावी केश्चों बरी हो जावी जल्दी जवांत लेन लेई कुझ इह नुक्ते ने पहला था इह के F.I.R. नू चंगीतना पड़ो नोट करो के कटना केड़ी तरीक दी है उस टैम समा की सीगा ते F.I.R. दी तरीक अते समा की है जे F.I.R. दर्ज करौन चे बहुत ज़्यादा देरी होई होबे कई दिना बाद F.I.R. दर्ज होई होबे ता एवी जल्दी जमानत करौन ले एक चंगा ग्रोंड बन सकता है एक पॉइंट बन सकता है एप अखले आ जा सकता है के F.I.R. एक सोची समझी साजस तहत दर्ज करवाई गई है ते F.I.R. दी जड़ी है तरह आमाने ओना नू चंगीतना पड़ो चेक करो के सजा के नी बन दी है तरह आमा के निया को सुंगी इनने ए तुसी अपने मवायल ते भी देख सकते होंगी गूगल ते चेक कर सकते हों जे चलान पेश हो गया होवे ता चलान नू चंगीतना पड़ो अते ट्रायल कोट विच गवाहां दे ब्यान होए होन उना नू चंगीतना पड़ो जो तो हाड़े पक्ख वीच होवे उनू नोट करो तरह आमा मतावक ए नोट करो के पोलुसने चलान किन्ने दिना विच फैल करना है किन्ने दिना विच चलान फैल होना चाहिदा है जे तरह आमा मतावक सजा 10 साल तो कट बन दी होए ता चलान जे हैगा जड़ा उहो 60 दिना विच फैल होना चाहिदा है 2 मिन्ने विच जे सजा 10 साल तो बद बन दी होए ताँ चलाण 90 दिना विचे मतलब 93 हिन्य विचे फैल होना चाहिए जे चलाण इन निश्चत दिना मताबक फैल नहीं हुंदा ताँ जवान ताजड़ी CRPCD तारा 142 दे तहत 100% हो जान दी है वो ब्यक्ति दा हक बन जान दा है ते जे कुई होर रकाउड जा सबूत जो तहाड़े पक्ख विचे होवे ओवी अकठा करो संबालो उस्तवाद अपने बजट मताव के एक चंगा मेंती इमानदार बकील चुनो वगील जड़ा Crimental केसां दा कम करदा होवे जमानतां दा कम करदा होवे जड़ा तहाड़े केस दी चंगी पेरवाई करसकदा होवे केस नद सबंधत सारा रकाउड लै के वगील नू मिलो सारी जानकारी वगील नर संजी करो कुझ भी शपाऊना जिसदा के तो हाननू पर विक्थ विच कोई नुकसान होगे ते जड़ा काम तुसी मवैलते कर सकते हो ओ एया के सुपरीम कोट ते हाई कोट ते जड़े मिलदे जुलदे फैसले ने ओ गूगल ते लबो जो तो हड़े पक्थ विच हो न ते जे व्यक्ति ते पहला भी कोई केस जा पर्चा चलदा होगे ता ओ भी दसो अपनी अरजी विच जबानत दी अरजी विच जुरूर लिखो ते अपडेट रहो अपने केस दे नाड जाग दे रहो क्योंके जेडे लोक सुत्ते पहे रहेंदे ने अदालता भी उना दी मदद नहीं कर सकतीया इसलिए हमेशा जाग दे रहो अपने केस नाड हमेशा अपडेट रहो केस विच अपने बकील दी सैता जरूर करो सारा कुछ बकील ते ना छड़ो जे तुसी चवनेओं के कोट दा फैसला तो हड़े पाख विच होगे ते जे कोई मेडिकल रकाओड है जो तो हड़े पाख विच है ओभी जवानत दी जड़ी अरजी है ओदे नाड जरूर लगाओ जे में के कई वार लड़ाई चागड़े विच दोन्नों ते रांदे सटा लग गयां दियाने ते कई वार एक केस विच एक तो बद दोसी होंदे ने जे पहला किसे साय दोसी ब्यक्ती दी जमानत मंजूर होगी होगे ते समानता दे अरते तो अन्नों भी जमानत मिल सकती है जे तो अड़ा मिल दा जुल दा रोल हैगा जिस तरह ओ ब्यक्ती दी जमानत होई है ओदा रोल सी उस तरह दा तो अड़ा रोल है तो अन्नों भी जमानत मिल सकती है तहां वो ओडर भी ज्रूर लगाओ अरजी नड़ा ते जवानत užड़ें तो पहला जजज धा रोष्ट्र ज़ूर चेक करो कई जज जबानत देन वीच जड़े हुंदे ने खुले देल दे अंदे ने ते कई जज इन्नी जल्दी जबानत नहीं देν दे कई वार जड़ी कटना वाड़ी था है उथे CCTV कैमरे लगए हूं देने जे तुसी नर्दोस हों ता ओ CCTV फुटेज या जड़ी उत्त हड़े पक्ख विच है जी ता तुसी उन्हों CCTV फुटेज न्हों पैने ड्राइव विच पाके अपनी जवानत दी अरजी नर लगा सकते हू कई वार मोवयल देन अरवी वीडियो रकॉडिंग हो जान दी है कटना वाड़ी था दी जा कई वार होर कर लें देने आड़े दो वाड़े याड़े लोक जे ओ भी तो हड़े है तो हड़े कोड़ है तो हड़े पक्ख विच है ता ओ भी तुसी सुबूत बज़ों अरजी नड़ा लगा साकते होंगे ते जे व्यक्ति नर्दोस है पर्चे विच चुठा फसाया गया केश्च ता उस टाइम जड़ी कटना दख्याई गई है उस टाइम व्यक्ति उत्थे नहीं सी किसे होर जगा सीगा ता जड़ी मुवाइल दी लोकेशन है ओ भी तुसी अपने बच क्रिमिनल रकावड है उस्ते कोई जे पर्चा नहीं है उक नुन मन्न वड़ा ब्यक्ति है ता जल्दी जबान्त हो जानदी है जे उसते कोई हो और पर्चा हेगा पहला ता फिर इननी जल्दी जबानत नहीं होंदी ते यह भी पखले आ जासकता है जे वूं बंदा टैक्स पे करता है के हो जे जेड जावेगा ता समाज नू कुई फैदा नहीं सबों काटा पवेगा क्योंके ओँग देश देख जाने चापना जोगदान पहुंदा है जे व्यक्ति दी उमर जड़ी है कि 16 साल तो काटा है जाह वह बजुर्ग गए जाह कोई आउरत है जाह उस व्यक से सारा प्रवार चलदा है प्रवार्दा गुजारा चलदा है तगा ये बखभी जवान गलतालि और जडude ज़क मिल रखना मैं जवान निष्ट द मधिन时र लिखना चाहिए ना ही ड्राऊगा ना तमकाऊगा ते कोट विचे हरेक तरीक ते हरेक पेशी ते हाजर होगा